Hello friends, welcome to my channel. आज हम designer boat neck high low kurti बनाएंगे। तो इसके लिए हमने तीन मीटर फैब्रिक लिया है और इस फैब्रिक की विड्थ है फोर्टी फोर इंच। इसके पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है। ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है। और टॉप पार्ट की लेंथ हमने ली है फिफ्टीन इंच। अभी यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। यहीं से हम आर्म होल लेंगे तो आर्म होल भी मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin ले लेना है तो मैं ले रही हूँ ट्वेल्व इंच। और यहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin ले लेना है तो मैं ले रही हूँ टेन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर हम वन इंच ऊपर मार्क करेंगे और हल्का सा राउंड शेप दे देंगे। अभी हमें आर्म होल ड्रा करना है तो इस लाइन का हाफ ले लेना है और यहाँ से हमें आर्म होल का शेप देना है। ये हमारा बैक का आर्म होल है और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्म होल भी ड्रा कर लेना है। अभी हम बोट नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ फोर इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ थ्री इंच। उसके बाद हम इस तरह से शेप दे देंगे। तो मार्किंग हो गई है। अभी हम कटिंग करेंगे तो सबसे पहले हम नेक और बैक आर्म होल कट करेंगे। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। अभी हमें इसे ओपन कर लेना है और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रखना है और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड करना है और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर लेनी है। तो हमने फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर ली है। अभी हमें स्लीव्स की कटिंग करनी है तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है। ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है और ये फोर फोल्ड हमने लिया है नाइन पॉइंट फाइव इंच का। जितना आपका आर्म होल है उससे तीन इंच ज़्यादा लेना है और स्लीव्स की लेंथ हमने ली है थर्टीन इंच। अभी ये ओपन साइड है, यहाँ पर हम थ्री इंच पर मार्क करेंगे और यहाँ से इस तरह से हमें स्लीव्स का शेप दे देना है। अभी स्लीव्स बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सेवन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। तो हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी यहाँ पर सेंटर में हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे। उसके बाद हमें स्लीव्स को ओपन करके रखना है।
और यहाँ पर दोनों स्लीव्स की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद ही फ्रंट का आर्म होल ड्रॉ करना है और इसकी कटिंग कर लेनी है। तो इस तरह से हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे तो इसके लिए हमने फैब्रिक को टू फोल्ड करके रखा है और इस टू फोल्ड में फैब्रिक की विड्थ है 42 इंच और लेंथ भी 42 इंच की ही है। अभी हम इसको एक कॉर्नर से उठाकर ट्रायंगल में फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से हमें इसको अच्छे से फोल्ड करके रखना है, बीच में कोई भी सिलवटें ना रहे। तो हमने इसको फोल्ड कर लिया है। यहाँ पर ये ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। तो जो टॉप पार्ट हमने कट किया था इसे हम इस तरह से हल्का सा तिरछा रखते हुए एडजस्ट करके रखेंगे और यहाँ पर हम कमर का निशान लगा लेंगे। उसके बाद हम टॉप पार्ट को हटा देंगे। तो ये kurti हम high low में बनाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ से लो की लेंथ ले लेंगे। तो लो लेंथ मैं ले रही हूँ ट्वेंटी एट इंच। तो इस तरह से इंची टेप को सरकाते हुए हमें ट्वेंटी एट इंच पे निशान लगाना है और इन सारे पॉइंट्स को राउंड शेप में जोड़ देना है। और उसके बाद हम हाई लेंथ ले लेंगे। तो हाई लेंथ मैं ले रही हूँ थर्टी सिक्स इंच और यहाँ पर अभी हम इस तरह से राउंड शेप देते हुए इसको जोड़ देंगे। तो मार्किंग हो गई है, अभी हम कटिंग करेंगे। तो यहाँ से जब कट करेंगे तो हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इसे कट करना है और उसके बाद हम हाई लेंथ सबसे पहले कट करेंगे। अभी हम इसे ओपन करेंगे और इसमें से बैक का पार्ट साइड में रख लेंगे। बैक का पार्ट हमारा हाई लेंथ में रहेगा और ये हमारा फ्रंट का पार्ट है। तो इसको हम फिर से फोल्ड करके रखेंगे और अभी हम इसकी कटिंग करेंगे। तो ये हमारा high low pattern cut हो गया है। ये फ्रंट का पार्ट है और इसमें जॉइंट भी नहीं आएगा। अभी हम stitching करेंगे। तो ये हमने फ्रंट का पार्ट लिया है। तो फ्रंट में हमें डायमंड शेप बनाना है सेंटर में। तो इसके लिए ये हमने कैनवस पेपर लिया है और इसकी विड्थ है फोर इंच और इसकी लेंथ भी फोर इंच ही है। अभी हम इसको सेंटर से फोल्ड करेंगे।
और यहाँ पर पिन लगा लेंगे। उसके बाद ऊपर से हमें हाफ इंच का मार्जिन छोड़ना है। उसके बाद यहाँ से ढाई इंच पर निशान लगा लेंगे और इसके बीच में वन इंच पर निशान लगा लेंगे और इन तीनों पॉइंट्स को हम ट्रायंगल में जोड़ देंगे। तो इस तरह से हमें ट्रायंगल यहाँ पर बना लेना है और अभी हम इसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए हमने कटिंग कर ली है। अभी इसके बाहर से हमें हाफ इंच का मार्जिन छोड़ना है और एक्स्ट्रा पेपर को कट कर लेना है। तो इस तरह से ये हमने कट कर लिया है। अभी हमने एक फैब्रिक का पीस लिया है, इसके ऊपर हम इसको रखेंगे और प्रेस से अच्छे से चिपका लेंगे। तो हमने इसको प्रेस से चिपका लिया है। अभी इसके साइड में हम क्वार्टर इंच का मार्जिन छोड़ेंगे और इसे कट कर लेंगे। अभी यहाँ पर जो फैब्रिक है इसको हम फोल्ड करते हुए चारों साइड में सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा के पैच को रेडी कर लिया है। अभी हम फ्रंट का पार्ट लेंगे और इसको ओपन करके रखेंगे। तो ये फ्रंट पार्ट को हमें सीधी साइड में ही रखना है और यहाँ पर सेंटर लाइन ड्रॉ कर लेनी है। उसके बाद इस पैच को हम उल्टा रखेंगे इसके ऊपर। ऊपर से क्वार्टर इंच का मार्जिन छोड़ना है, उसके बाद ही इसको रखना है एकदम बीचों बीच। और कैनवस के एकदम साइड से हम सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर बीच में पिन लगा लेंगे तो सिलाई करने में आसानी होगी। तो एक कॉर्नर से हमें शुरू करना है और दूसरे कॉर्नर पे हमें सुई को अंदर रखना है, फुट को उठाना है और सिलाई लगानी है। इस तरह से हम सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर लॉक कर लेंगे। तो इस तरह से हमने सिलाई लगा दी है। अभी इसके बीच में हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे और अंदर की तरफ जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम कट करेंगे।
तो ध्यान देना है कि सिलाई ना कट हो। उसके बाद चारों कॉर्नर पर हम एक कट लगा लेंगे। उसके बाद इस पैच को हम रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे। तो इसको हमने टर्न करके प्रेस कर लिया है। अभी हम नेक बनाएंगे। तो नेक के लिए हमने इसी शेप की स्ट्रिप ली है, इसे हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अभी यहाँ पर हम छोटे-छोटे कट लगा लेंगे और कट लगाने के बाद में इस स्ट्रिप को हम अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए टॉप स्टिच लगाएंगे। तो इस तरह से हमने टॉप स्टिच लगा लिया है। बाद में इस स्ट्रिप को हम हैंड स्टिच करेंगे। तो इस तरह से ये हमारा फ्रंट नेक रेडी है। अभी हम बैक नेक बनाएंगे। तो बैक नेक के लिए हमने इसी शेप की स्ट्रिप ली है, इसे हम इसके ऊपर उल्टा रख के सिलाई लगा देंगे और उसके बाद इस स्ट्रिप को भी हम रॉन्ग साइड में टर्न करके बैक नेक रेडी कर लेंगे। तो हमने बैक का नेक रेडी कर लिया है। अभी हम फ्रंट का पार्ट इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और शोल्डर्स स्टिच कर लेंगे। तो हमने शोल्डर्स को स्टिच कर लिया है। अभी हम स्लीव्स अटैच करेंगे। तो स्लीव्स को हमें शोल्डर के ऊपर उल्टा रखना है। तो इस तरह से हम स्लीव्स को स्टिच करेंगे और इसी तरह से हम दूसरा स्लीव्स भी स्टिच कर लेंगे और स्लीव्स के बॉटम को हमें डबल फोल्ड कर देना है। तो हमने दोनों स्लीव्स को स्टिच कर लिया है। अभी ये हमने फ्रंट का बॉटम पार्ट लिया है, तो इसे हम फ्रंट के टॉप पार्ट में स्टिच करेंगे। तो इसे हमें इसके ऊपर उल्टा रख लेना है और सिलाई लगा के इसको अटैच कर लेना है। इसी तरह से हम बैक का बॉटम पार्ट और टॉप पार्ट को भी स्टिच कर लेंगे। तो इस तरह से हमने दोनों पार्ट्स को स्टिच कर लिया है। उसके बाद हम इसको उल्टा करेंगे और दोनों साइड से इसकी फिटिंग कर लेंगे और इसके बॉटम को डबल फोल्ड कर देंगे।